बॉलीवुड के एक ऐसे एक्टर जो आज किसी भी पहचान के मोहताज नहीं हैं, अपनी दमदार अभिनय से सभी लोग इनकी एक्टिंग के कायल हैं और आज अपनी फिल्मों के जरिए ये अपना शतक पूरा करने जा रहे हैं। बॉलीवुड के एक्टर मनोज बाजपेयी की बात कर रहे हैं, हमारे साथ खुद मौजूद हैं। भारत समाचार में बहुत स्वागत है मनोज जी।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
मनोज जी, हमने तो तमाम आपकी फिल्में देखी, वो चाहे अगर हम सत्या की बात करें और इसी के अलावा अगर हम गैंग्स ऑफ वासेपुर की बात करें, लेकिन भैया जी में क्या खास लेकर आ रहे हैं?
एक नया किरदार, एक नया चरित्र और एक नई तरीके की पृष्ठभूमि और एक नए तरीके का जॉनर है मेरे लिए, क्योंकि मैंने दो तीन तीन चार मैंने मेन स्ट्रीम फिल्में की थी, उससे ज़्यादा की नहीं। और लेकिन ये जो है, जितने काम मैंने किए उससे ज़्यादा मेन स्ट्रीम है, ज़्यादा एक्शन है, ज़्यादा बड़ा है, बहुत ही बड़ा है। और रिश्तों की कहानी है, हमारी मिट्टी की कहानी है, हमारी परंपरा की कहानी।
कभी कभी सोचा नहीं था मनोज जी कि दस फिल्मों का आंकड़ा पूरा हो सकता है, सौ फिल्म सेंचुरी पार कर दी आपने। कैसा लगता है? बीच में कभी आपको ऐसा भी लगा यार चलो यार अब वापस चलते हो नहीं पा रहा है, कैसी खुशी?
नहीं तक तो वो तो शुरुआती दौर में कई बार लगा कि शायद नहीं हो पाएगा, आ, क्योंकि मुंबई नगरी अपने आप में कठिन है और मुंबई फिल्म इंडस्ट्री तो और भी ज़्यादा कठिन है।
हम्म।
तो ऐसे में एक एक फिल्म करके आप उस पर फोकस करके चलते रहे चलते रहे।
कोई हाथ पकड़ता है मनोज जी इंडस्ट्री में कि मनोज वापस मत जाओ, मैं हूँ यहाँ पे, आपको किसी ने सहारा दिया, आपको ऐसा लगता है?
नहीं, ऐसा कोई नहीं कहता कि मैं हूँ, लेकिन एक बार महेश भट्ट जी ने कहा था आ, आ, कि तुम वापस मत जाना क्योंकि इस ये शहर इतना देगा कि तुम सोच नहीं पाओगे, है ना, बस चिपके रहो, तुम्हारे अंदर में वो बात है कि अगर तुम अगर तुम यहाँ पे रह गए तो ये शहर बहुत देगा।
हम्म। अच्छा, आपने बताया कि आजकल की जो अ, फिल्में हैं वो विदेश में जा रही हैं, आपकी फिल्म नहीं गई, उसके लिए अ, बहुत
नहीं, मतलब वो देखिए, मेन स्ट्रीम की फिल्में तो जो लोकेशंस होते हैं ज़्यादातर वो लोकेशंस या तो बड़े शहर होते हैं या विदेश होता है।
हम्म।
लेकिन वापस से हम जो सत्तर अस्सी का दशक था जहाँ पे मुख्य धारा की फिल्में जो हैं छोटे शहर और गांव में फिल्माई जाती थी या वो पृष्ठभूमि होती थी, अब वापस से जी।
खैर ये मनोज बाजपेयी कर सकते हैं। यूपी में आपको अ, कितना सपोर्ट मिला, अगर हम गवर्नमेंट का कहें, अगर हम यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन का कहें, यहाँ पे पुलिस का कहें, तमाम लोगों का कहें?
देखिए, सब्सिडी वगैरह मिलती है यहाँ पे। मुझसे पहले भी बहुत सारे लोग यहाँ पे शूटिंग करके जाते रहे हैं और सब उसका फ़ायदा भी उठाते हैं। यहाँ पे प्रशासन का सहयोग रहा और शूटिंग करने में कोई बाधा नहीं आई।
सब्सिडी आपको लगता है मनोज जी, आपने जिक्र किया कि बढ़ाई जानी चाहिए?
नहीं, मुझे नहीं, मैं मैं मैंने तो ये नहीं कहा कि सब्सिडी बढ़ाई जानी चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि चूँकि यूपी बहुत ही चुनिंदा, बहुत ही कम स्टेट्स में से है जो इतनी सारी सारे जो सहूलियतें देता है शूटिंग करने के लिए, और लगातार उसमें सुधार होता रहे ताकि ये बहुत ही आदर्श हो जाए सारे फिल्मकारों के लिए।
अच्छा, कभी ऐसा लगता है कि कोई आपके पास स्टोरी को सुनाया आना है और उसने आपने ये कहा हो कि नहीं यार मुझको ये रोल करना है, ये रोल मेरे हिसाब से बैठ रहा है, मतलब आपने ऐसा ना हुआ किसी रोल के साथ भी जस्टिस ना किया हो, होता है कभी ऐसा? क्योंकि आप एक राइटर भी हैं, आपने बताया।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर मान लीजिए मुझे जो रोल दे रहा है आप आप उसको कहते हैं भाई ये मुझे समझ नहीं आ रहा है।
अच्छा।
आप कभी ये नहीं कहते हैं कि मुझे वो रोल पसंद है क्योंकि कोई दूसरा एक्टर कर रहा है, और दूसरे एक्टर मैं ये करता नहीं हूँ, क्योंकि अगर कोई दूसरा एक्टर कर रहा है तब मैं बिल्कुल नहीं बोलता।
हम्म।
अगर कोई दूसरा एक्टर नहीं है वहाँ पे तब मैं कहता हूँ कि मुझे वो रोल ज़्यादा पसंद है।
अच्छा, आजकल जो युवा की बात करी जाए, दर्शक की बात करी जाए, आखिरी सवाल है मनोज जी, साउथ की तरफ क्यों ज़्यादा वो लोग भाग रहे हैं, आपको लगता है इसके पीछे को?
कोई साउथ की तरफ नहीं भाग रहा है, कोई नहीं भाग रहा है मेरे ख्याल से। अगर साउथ की फिल्में अच्छा कर रही हैं तो अच्छा कर रही हैं, आपको इसको स्वीकारना पड़ेगा, हम सब स्वीकार रहे हैं इस बात को, और वो पूरे पैन इंडिया अच्छा कर रही हैं और हमारे जो नॉर्थ इंडिया के दर्शक हैं वो भी उससे एंटरटेन हो रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। और हमको हर किसी से सीखना है, और कभी हम कभी वो हमसे सीखते हैं, कभी हम वो हम कभी वो हमसे सीखते हैं, कभी हम उनसे सीखते हैं, तो यह लगातार आदान प्रदान होता रहे, इससे अच्छी बात क्या हो।
क्या लगता है भैया जी कितना कमाल करेगी?
बहुत कमाल करेगी, मैं तो इसी उम्मीद से हमने फिल्म बनाई है, बाकी तो ऊपर वाले के हाथ में है।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो बॉलीवुड के आ, काबिल एक्टर कहा जाएगा इनको, मनोज बाजपेयी हमारे साथ मौजूद थे। अपनी फिल्मों में भी शतक ये लगाने जा रहे हैं और साफ तौर पर इनका ये भी कहना है कि भैया जी ज़रूर कमाल करेगी और आप सभी इसको सिनेमा घर में देखने ज़रूर जाएं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट निखिल के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.